Hello students, welcome to you all. बेटा ये आपकी वर्कशीट है, worksheet number seven, seventh class की है, इंग्लिश सब्जेक्ट की। फोर्टीन अक्टूबर 2020 की आपकी वर्कशीट है। स्टूडेंट अपना नेम लिखेंगे, यहाँ पे अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे, ठीक है। डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन दिल्ली की तरफ से ये वर्कशीट आपको आती है। वैसे तो इंग्लिश की वर्कशीट आपको हर मंडे को आती थी, लेकिन अब की बार एक दिन छोड़ के हैं, ठीक है। हर दिन दो सब्जेक्ट की आपकी वर्कशीट आ रही है। तो फोर्टीन अक्टूबर को आपकी साइंस और इंग्लिश की वर्कशीट है। तो इंग्लिश की वर्कशीट समझें। आज की वर्कशीट थोड़ी डिफरेंट है बेटा, क्योंकि इसमें ग्रामर पोर्शन भी उठाया गया है। नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, आपको सभी सब का ज्ञान होना चाहिए। लेसन पढ़ते हैं तो क्या नाउन है, क्या वर्ब है, क्या कुछ है, ठीक है। तो हम लेसन में आज की वर्कशीट में समझेंगे, ध्यान से समझें एक बार। ए में क्या बोला गया है, the following two passage have been taken from the chapter three questions. आपका चैप्टर चल रहा है थ्री क्वेश्चंस, उसमें से जो ये दो पैसेज लिए गए हैं, ठीक है। Read the passage, draw the character sketch in wheel. Character wheel बनाया हुआ है, इसमें आपने करेक्टर स्केच ड्रॉ करना है, ठीक है। देन इन ईच सेक्शन, प्रत्येक सेक्शन में write appropriate word by choosing the right option from word help. जो आपको ये वर्ड हेल्प दिया गया है, वर्ड हेल्प के लिए ये शब्द दिए गए हैं, इनमें से आपने वर्ड चूज करके इस व्हील में यानी इसमें आपने राइट करना है, ठीक है। जो बॉक्स में सर्कल में लिखने हैं, ठीक है। पैसेज पढ़ें एक बार। पैसेज क्या है, the hermit lived in a wood. Hermit जो संत है वो वुड में रहता है, यानी फॉरेस्ट में रहता है। विच ही नेवर लेफ्ट, जिसको वो कभी नहीं छोड़ता, मतलब वो फॉरेस्ट में ही रहता है, जंगल में रहता है। ही शा नो वन, वो किसी को नहीं देखता, बट सिंपल मैन, केवल सिंपल लोगों से ही मिलता है, साधारण लोगों से ही मिलता है। And so the king put ordinary clothes, इसलिए राजा ने भी साधारण कपड़े पहने, ठीक है। वो राजा महाराजों से नहीं मिलता, सिर्फ सिंपल लोगों से ही बातें करता है, सिंपल लोगों से ही मिलता है, इसलिए किंग ने भी क्या किए, साधारण कपड़े पहने। Before he reach the hermit's hut, hermit hut की, हर्मिट की झोपड़ी में जाने पहुंचने से पहले the king left his horse with his bodyguard and went on alone. अब राजा हर्मिट की झोपड़ी में जाने से पहले अपने हॉर्स को अपने बॉडीगार्ड के पास छोड़ जाता है, संरक्षक के पास छोड़ जाता है और अकेला जाता है, ठीक है। As the king came near hermit's hut, जैसे ही जो राजा है वो हर्मिट की हट के पास जाता है, he saw hermit digging the ground in front of his hut. अब जो हर्मिट है वो अपनी हट के सामने यानी अपनी झोपड़ी के इन फ्रंट ऑफ होता है सामने के सामने ग्राउंड को खोद रहा था। डिगिंग होता है खोदना, ठीक है। ही ग्रीटेड द किंग, उसने राजा का अभिनंदन किया एंड कंटिन्यू डिगिंग और खोदना जारी रखा। The hermit was old, hermit old था, बूढ़ा था, वीक कमज़ोर था। एज ही वर्कड, जैसे ही उसने काम किया, ही ब्रीथ हैविली, वो हैविली सांस मतलब उसकी साँसें भारी हो रही थी जैसे वो काम कर रहा था, ठीक है। ये आपका लेसन में से दो पैसेज लिए गए थे। अब आपने क्या करना है यहाँ पे वो ध्यान से समझें आप। अब यहाँ पे क्या करना है, write the name of the character whom the hermit the king went to visit. उस करेक्टर का नाम लिखना है जिससे किंग मिलने गया था, जिसके जिसके पास राजा ने विजिट किया था, ठीक है। कौन था वो? वो कौन था? Hermit, H E R M I T. तो आपने यहाँ पे क्या लिखने लिखना है? हर्मिट, ठीक है। तो एच एच यहाँ पे ई तो लिखा हुआ है, पहले एच लिख दोगे, फिर बीच में आर, एम के बाद आई, ठीक है। तो ऐसे आपका बीच में स्पेलिंग लिखी हुई है, ठीक है। तो किससे मिल गया था? हर्मिट से। हर्मिट क्या है? नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है ना, चाहे किसी व्यक्ति का नाम हो, चाहे वस्तु का नाम हो, चाहे प्लेस का नाम हो, ठीक है बेटा, किसी का भी नाम हो उसको नाउन कहते हैं, ठीक है। नेमिंग वर्ड, नेमिंग वर्ड यानी नाम बताने वाले वर्ड, नाम बताने वाले शब्द क्या होते हैं? नाउन होते हैं, ठीक है। नाउन यानी संज्ञा, जिसको संज्ञा बोलते हैं ना हिंदी में। नेमिंग वर्ड जो किसी का भी नाम बताए, जैसे किंग है, राजा है, हर्मिट है, ठीक है, आपका भी नाम है, तो वो सभी नाउन हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपने हर्मिट लिख दिया, ये कॉलम कंप्लीट। अब यहाँ पे है ड्रा और स्केच his picture, आपने पिक्चर बनानी है उसकी। Draw draw keeping in mind the action and characteristic, जो करेक्टर ट्रेड्स यानी विशेषताएँ, जो उसकी करेक्टर की विशेषताएँ थी उनको ध्यान में रखते हुए आपने यहाँ पे एक करेक्टर स्केच ड्रॉ करना है, ठीक है। आप संत को ड्रॉ कर सकते हो आ, मतलब खोदते हुए, ठीक है। तो आपने यहाँ करेक्टर स्केच बनाना है, ठीक है। अब ट्रेड्स क्या है उसकी, जो विशेषताएँ क्या हैं? विशेषताएँ हैं कि वो ओल्ड है, बूढ़ा है, हार्ड वर्किंग है, मेहनती है, वीक कमज़ोर है, यंग नौजवान है, टायर्ड थका हुआ है, एनर्जेटिक ऊर्जा से भरपूर है, ताकत से भरपूर है, वाइज बुद्धिमान है, ठीक है। एडजेक्टिव्स क्या होते हैं बेटा?
जो किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, किसी की भी विशेषता बताते हैं कि वो कैसा है, उसके बारे में और डिस्क्राइब करते हैं, उनको बोलते हैं एडजेक्टिव। ठीक है, इन जो नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब करते हैं, यानी हर्मिट कैसा था, वाइज था, बुद्धिमान था, ठीक है, तो बुद्धिमान क्या है, एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव को हिंदी में बोलते हैं विशेषण। जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताई, इंग्लिश में बोल देते हैं एडजेक्टिव, ठीक है, हिंदी में बोल देते हैं विशेषण। तो कौन है जो विशेषता बताते हैं, ट्रेड्स क्या है, इसकी विशेषताएँ क्या है हर्मिट की। यहाँ पे हर आपने हर्मिट का करेक्टर स्केच ड्रॉ कर दिया, पेंसिल से ड्रॉ कर देना है, ठीक है। अब ये हर्मिट कैसा है, ओल्ड है, ओल्ड लिख दोगे। दूसरा क्या है, वीक, कमज़ोर भी है, ठीक है। और क्या है, वाइज, बुद्धिमान है, ठीक है। और क्या है, हार्ड वर्किंग, मेहनती भी है, ठीक है ना, हार्ड वर्किंग। और क्या है, और एनर्जेटिक भी है। एनर्जेटिक नहीं है, एनर्जेटिक कैसे हुआ, टायर्ड, थका हुआ है, ठीक है, क्योंकि उसके साँसें भारी हो रही है ना, तो वो टायर्ड है, थक गया हुआ है, ठीक है। तो one two three four five, तो ये करेक्टर स्केच आपने फाइव लिख देनी है इसकी, क्योंकि एनर्जेटिक तो नहीं है, उसमें ज़्यादा ताकत होती तो उसकी सांस भारी नहीं होती, और यंग भी नहीं है वो, ठीक है। तो ये दोनों आपने हटा देनी है और बाकी ये पांचों लिख देनी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपका फोर जो व्हील है, इसमें क्या है, एक्शन बताने हैं। अब एक्शन होते हैं क्रिया, क्रिया, क्रिया क्या होता है, हिंदी में बोलते हैं जिससे किसी काम का करना या होना पा जाए उसको क्रिया बोलते हैं। क्रिया को इंग्लिश में बोलते हैं वर्ब, ठीक है। वर्ब क्या होते हैं, एक्शन वर्ड, जैसे खाना पीना, सोना, रहना, उठना बैठना, ठीक है। और इंग्लिश में बोलते हैं रन, राइट, रीड, ठीक है, स्लीप, ये सभी वर्ब है, ठीक है। अब एक्शन, एक्शन क्या हो रहा है, क्रिया क्या हो रही है, काम क्या हो रहा है, तो डिगिंग, खोदने का काम हो रहा है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे डिगिंग, ठीक है। और क्या हो रहा है, जंपिंग, जंपिंग तो नहीं हो रहा ना, जंपिंग नहीं कर रहे वहाँ पे कोई। एनर एक्शन क्या कर रहा है, एक तो डिगिंग, खुदाई का काम कर रहा है, ठीक है। दूसरा क्या है, ग्रीटेड, उसने ग्रीटेड किया, राजा का अभिनंदन किया, ठीक है, और वर्कड, और काम किया, ठीक है ना।
तो ये आपका इसमें लिख दोगे करेक्टर स्केच, ठीक है। ये जंपिंग नहीं था, खुदा नहीं था कोई भी, उन्होंने खुदाई की थी, राजा का अभिनंदन किया था और काम किया था। ये एक्शन हुए हैं आपके इन दोनों पैराग्राफ में। समझ में आ गया सभी को? जंपिंग नहीं लिखोगे, यहाँ पे डिगिंग लिख दोगे, ग्रीटेड लिख दोगे, वर्क लिख दोगे। यहाँ पे लिख दोगे old, hard working, weak, tired और वाइस, ठीक है। अब यंग नहीं था और हर्मिट और एनर्जेटिक भी नहीं था, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब बी पार्ट देखें, बी पार्ट में क्या करना है, now with the help of the character wheel, character wheel की सहायता से, इस जो पहिया है इसकी सहायता से, let's try to sketch hermit's character by choosing correct adjective. Adjective आपको पता है ना एडजेक्टिव क्या होते हैं, जो उनकी विशेषता प्रकट करे कि वो कैसा था, ठीक है, वो बताए करेक्टर के बारे में। तो हर्मिट के करेक्टर के बारे में आपने शब्द चुन के भरने हैं, ठीक है, उस व्हील की मदद से। अब हर्मिट वाइज था, बुद्धिमान था या फुलिश मूर्ख था, तो कैसा था, वाइज था ना, फुलिश तो नहीं था, तो यहाँ पे आप वाइज लिख दोगे, डब्ल्यू आई एस की, ठीक है। फर्स्ट में क्या आ गया, वाइज, वाइज आ गया, ठीक है। He was old, वो बूढ़ा था और क्या था, वीक, कमज़ोर था, ठीक है, स्ट्रोंग नहीं था। He lived in wood, वो जंगल में रहता है, रहता था, and was very hard working. Lazy होता है आलसी, लेजी तो नहीं था, आलसी तो नहीं था, वो खुदाई कर रहा था ना, कमज़ोर होते हुए भी, ठीक है, वो थके हुए होने के बावजूद भी वो हार्ड वर्कर था, तो यहाँ पे लिख दोगे आप हार्ड वर्किंग। समझ में आया सभी को? और सी में क्या करना है आपने, make a similar character wheel of for the king, try to write few lines about him. आपने एक करेक्टर व्हील बनाना है ऐसे ही किंग का, राजा का, और राइट करने की कोशिश करनी है ऐसा ही, ठीक है। आप कैसे करोगे, एक करेक्टर व्हील बना लोगे, ठीक है, ऐसे ऐसे ही राइट कर लोगे, यहाँ पे किंग लिख दोगे, ठीक है, किंग का फिर चित्र बना दोगे क्राउन पहने हुए, ठीक है, और यहाँ पे एडजेक्टिव लिख दोगे कि किंग कैसा था, ठीक है, हेल्पफुल था, हेल्प की उसने राजा की, ठीक है ना, वो दया भी थी, दया भी थी उसके अंदर, तो ठीक है, दया के लिए क्या वर्ड यूज करोगे कि he is kind, ठीक है, काइंड था, हेल्पफुल था, ठीक है, और क्या था, यंग था, एनर्जेटिक था, एनर्जी थी उसमें, तभी तो उसने राजा उसकी मदद की ना, एनर्जेटिक, लिख दिया, ये एडजेक्टिव लिख दी, विशेषण। अब यहाँ पे आप करोगे एक्शन वर्ड। एक्शन क्या क्या किया उसने, वो राजा के पास गया, ठीक है, राजा के पास, सॉरी हर्मिट के पास गया, ठीक है। एक्शन क्या किए, help, helped in digging, helped verb होगी ना, और इसमें से छांट के आप भर सकते हो इसकी हेल्प से कि वो अब क्या थी उसकी, सिंपल क्लोथ्स पहने उसने राजा होते हुए भी, ठीक है, और डिगिंग में हेल्प की, वो आप लेसन में से आप कर सकते हो, ठीक है। लेफ्ट ये भी वर्ब है, उसने घोड़ा छोड़ा अपने बॉडी के गार्ड के पास, वेंट ये भी वर्ब है, तो ये आप वर्ब भर दोगे और ऐसे ही आप करेक्टर स्केच बना लोगे। किंग लिख दोगे, यहाँ पे करेक्टर स्केच बना दोगे, यहाँ पे एडजेक्टिव लिख दोगे, एडजेक्टिव जो उसकी विशेषता बताएँ कि राजा कैसा था, काइंड था, ठीक है, यंग था, एनर्जेटिक था, ठीक है, ये आप लिख दोगे। I hope आपको समझ में आ गई होगी सभी को। वीडियो को लाइक करें बेटा, और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है।